तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार सभी SSC GD की तैयारी करने वाले बच्चों का। एक और जहां 17 जुलाई से आपके SSC GD की मेडिकल प्रक्रिया शुरू हुई, वहीं बहुत सारे बच्चों का अब लगातार डाउट है क्योंकि रिजल्ट्स क्लियर हुआ, अराउंड 93,000 कैंडिडेट्स ने क्लियर किया। अब इसके बाद बहुत सारे बच्चे फेल हुए हैं, तो उनके जहन में यही है कि सर आखिर हमें दोबारा एग्जाम देने का मौका कब मिलेगा, आखिर SSC GD का दोबारा एग्जाम कब कंडक्ट होगा। बहुत सारी बातें हैं जो लगातार आप पूछ रहे हैं और इसमें पूछना आपका ज़रूरी भी है। और ऑब्वियसली बच्चे फेल हुए हैं, उसका मुख्य कारण उनको समझ में भी आता है कि कहीं ना कहीं उनका रिटर्न का जो स्कोर था वो बेहतर नहीं था, नहीं तो आज वो मेडिकल का हिस्सा होते। और ये एहसास बहुत अहम भी है सभी बच्चों को, जितने भी मेरी पैरामिलिट्री फोर्सेस और सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स की तैयारी करने वाले बच्चे, मैं कहना चाहता हूँ बेटा रिटर्न का ही स्कोर सब कुछ है, उसी के आधार पर आपका फाइनल कट ऑफ है। चाहे वो फर्स्ट कट ऑफ आई जिसके आधार पर आप फिजिकल पे गए, चाहे वो फिजिकल की सेकंड कट ऑफ बनी जिस पर फिर से रिटर्न को ही बेस बना के कट ऑफ बनाया गया, आप मेडिकल के लिए शॉर्ट लिस्ट हुए और मेडिकल में भी फिर होने के बाद एक फाइनल कट ऑफ आएगी। तो अल्टीमेट आप देखें तो रिटर्न के ही स्कोर में आपके ग्राफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो मुझे लगता है कि वही बेस है, ये बात हम जितनी जल्दी समझ जाएं उतना अच्छा है। इसलिए जितने भी पैरामिलिट्री फोर्सेस और सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स की तैयारी करने वाले बच्चे हैं, उनसे मैं अक्सर कहता हूँ कि बेटा ये बैठ के इंतजार करने का समय नहीं है, लग जाइए एक बार उस अर्थमेटिक, रीजनिंग, जीके और हिंदी इंग्लिश पे आपको कमांड तो करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो ये चैलेंज बना रहेगा, वैकेंसी आएगी, एग्जाम होगा और आप दर साल दर पीछे होते चले जाएंगे बेटा। तो बहुत ज़रूरी है कि उठिए, खड़े होइए और लगिए। तो बिल्कुल Major Kalshi Classes ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ज़बरदस्त पैकेज दिया है, बिल्कुल रीजनेबल चार्ज बेटा, और वन टाइम है, जब तक सेलेक्ट ना हो जाएं तब तक इस प्लेटफॉर्म से जुड़ के आप पढ़ सकते हैं बेटा। और ऑफलाइन तो बेहतरीन है ही बेटा, one of the best teacher team, physical की व्यवस्था, डाउट काउंटर की व्यवस्था, वन टू वन सब फोकस है। तो दोनों ही प्लेटफॉर्म पे हम आपके लिए अवेलेबल हैं बेटा, बहुत ही रीजनेबल चार्ज में जितना ज़रूरी है एक ऐसी तैयारी देने के लिए जहां आपका सपना हम पूरा कर सकें। तो वाकई में अगर इस बार आप भी अपना स्कोर 80% अबव चाहते हैं तो बिल्कुल जुड़िए Major Kalshi Classes के special paramilitary forces, central arm police forces, BSF, CRPF, ITBP, SSB, NIA, SF, Assam rifle और SSC GD special batches के साथ। तो बिल्कुल कॉल करिए nine six nine six double three double zero double three पर। नंबर सेव कर लीजिए, हर तरह के अपडेट एंड इन्फॉर्मेशन के लिए नंबर जरूरी है। तो nine six nine six double three double zero double three. तो चलिए शुरू करते हैं। आज जो सबसे बड़ा डाउट है मन में वो खत्म करते हैं कि 2023 में आपके SSC GD की कोई नई वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। और इस डाउट को आने का सबसे बड़ा जो रीज़न रहा है वो SSC exam का जो रिवाइज कैलेंडर है, जहां पर आपने SSC GD constable भर्ती का कोई जिक्र ही नहीं देखा। तो लाजमी सी बात है, यहाँ पे डाउट तो बनता ही बनता है कि वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। तो चलिए आज इस डाउट को जड़ से खत्म करते हैं। और जड़ से खत्म करने के लिए सबसे पहला स्टेटमेंट मैंने हमेशा से कहा है बच्चा आपको कि SSC GD की 100% वैकेंसी आएगी और इसी 2023 में आएगी। इसको आप लिख के ले लो। अगर लगातार मेरे वीडियोस आप देखते आ रहे हैं तो आपको याद होगा मैंने इस अपडेट को बहुत ही स्ट्रांगली आपको दिया था और उसके जस्ट बाद आपको अपडेट मिल गई कि हाँ 2030 में वैकेंसी आने वाली है। अब अहम यह है कि कब आने वाली है, एग्जाम कब होने वाला है, प्रक्रिया क्या डन होगी, ये भी जहन है। तो चलिए आज उन सारे प्रश्नों का भी जवाब आपको हम बेहतर ढंग से यहाँ दे देते हैं। बच्चों SSC जीडी कैलेंडर में जो लास्ट एग्जाम है वो S S A U D C grade limited departmental competitive examination है। इस एग्जाम का एप्लीकेशन अक्टूबर में आने वाला है। कैलेंडर में अक्टूबर के बाद कोई एग्जाम मेंशन ही नहीं किया गया है। बच्चों, आधा अक्टूबर का महीना, पूरा नवंबर और पूरा दिसंबर बचा हुआ है। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर कैलेंडर में कोई एग्जाम मेंशन नहीं है तो एग्जाम नहीं होगा। ऐसा आप लास्ट वाले फॉर्म में देखें कि सडन अनाउंसमेंट आई है। वहीं अगर हम देखें सितंबर 2023 में एसएससी के छः एग्जाम के नोटिफिकेशन आने वाली है, तो SSC GD का नोटिफिकेशन भी अक्टूबर में और नवंबर में शत प्रतिशत प्लानिंग चल रही है कि अक्टूबर लास्ट तक या नवंबर फर्स्ट सेकंड वीक में आपकी नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दी जाएगी। और बिल्कुल कैलेंडर में आपको नहीं बताया गया उसके लिए भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और बिल्कुल इसका सबसे बड़ा कारण तो मैं हमेशा मानता हूँ कि कोई भर्ती प्रक्रिया ऑलरेडी अभी चल रही है, तो इस वजह से भी वो मेंशन नहीं करते हैं। जब ये भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट कर लेंगे तो ऑटोमेटिक अपडेट आपके सामने वो ला देंगे। अब आपको पता है कि एमएचए द्वारा राज्यसभा में यह बताया गया कि कांस्टेबल जीडी में कुल चौंसठ हज़ार सैंतीस पोस्ट खाली हैं। इसके साथ साथ आईआरबी इंडियन रिजर्व बटालियन जो हमारी है, जिसमें सत्रह हज़ार जो है पोस्ट खाली हैं, जिसके लिए N C B, S S F, N I A के थ्रू वैकेंसी की जाती है, भर्ती की जाती है। और कमाल की बात है, ये भी जो भर्ती आती है SSC GD के ही अंडर आती है। और एक्सपेक्टेड जो क्या आईआरबी की भी सीट्स हम इसमें शामिल कर लें तो आप समझ सकते हैं चौंसठ हज़ार वहाँ है, सत्रह हज़ार यहाँ है। तो आई थिंक अच्छा खासा नंबर आप वैकेंसी इस बार देखने को आपको मिलेगी, तो इसके लिए भी आप कमर कस के तैयार हो जाइए। एक और प्रूफ वैकेंसी के लिए बताऊँ तो शायद कुछ महीने पहले इंडियन गवर्नमेंट द्वारा जारी किए गए राजपत्र में बताया गया कि आने वाले समय में SSC GD का एग्जाम हिंदी इंग्लिश भाषा में तो होता ही आया है, बट इसके अलावा तेरह और रीजनल लैंग्वेजेस को इसमें इंक्लूड किया गया है। और ऑब्वियसली एग्जाम अभी तक जो था हिंदी इंग्लिश में कंडक्ट होता था, लेकिन अब जो लास्ट वाला भी वो भी हिंदी इंग्लिश में हुआ, लेकिन आगे आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। इसका मतलब कुल मिला के यही कि जिन राज्यों से कम पार्टिसिपेशन आ रहे हैं वहाँ की लोकल भाषा को जो है सपोर्ट किया गया है, जिससे वहाँ से भी पार्टिसिपेशन बढ़े। और इन सब का पूरा उद्देश्य यही है कि वैकेंसी कहीं ना कहीं आने वाली है, उसी की भर्ती प्रक्रिया के लिए सब प्लानिंग चल रही है। तो मैंने आपको डेट क्लियर कर दिया, अक्टूबर लास्ट में, नवंबर फर्स्ट सेकंड वीक में आपका शेड्यूल होने वाला है, कभी भी इसकी घोषणा हो जाएगी। और एग्जाम को लेकर बड़ा कंफ्यूजन बिल्कुल मत लीजिए, जनवरी में एग्जाम आपका बिल्कुल प्रोजेक्टेड होगा, इसको लेकर कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक महीने की प्रक्रिया चलती है, जनवरी के लास्ट वीक में ही इस बार प्रोजेक्टेड है जो आपका एग्जाम डन किया जाएगा। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि बिल्कुल आ, आप इस वैकेंसी को भी ध्यान से देखें तो बिल्कुल मिशन मोड में चल रही है, मतलब तेजी के साथ प्रक्रिया फटाफट फटाफट डन करके अक्टूबर तक सबको ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा पूरी तरह से। तो अगर अक्टूबर नवंबर में नोटिफिकेशन आती है तो जनवरी तक एग्जाम हो जाएगा। और आपको जैसे पता है कि दो हज़ार चौबीस में चुनाव है, तो गवर्नमेंट भी चाहेगी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज निकाल करके हम ये दिखाने की कोशिश करें कि हाँ ये गवर्नमेंट रोजगार के प्रति बड़ी जागरूक है। अब गवर्नमेंट है कि नहीं I don't know, but आपके लिए तो ऑप्शन आ ही रहा है, इस बात की गारंटी पूरी की पूरी है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि बिल्कुल डेट आपको क्लियर कर दी मैंने दिमाग के कब है। तो अब मैं यही चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा सोचना समझना बंद करिए, सोचिए कि तैयारी है कि नहीं है, सब कुछ रिटर्न पे ही गेम है बेटा, इसलिए बहुत आसान भाषा में समझा रहा हूँ, मेन बेस वही है। अगर इस बार सिलेक्शन लेने का जज्बा है तो बहुत मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि कंडक्ट हो रहा है, बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स आ रहे हैं, परमानेंट है, तो सोना नहीं यार, उठिए जगिए। ऑनलाइन भी है, हम ऑफलाइन भी हैं, दोनों प्लेटफॉर्म पे बेस्ट हैं और कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि रिटर्न से लेके फिजिकल से लेके मेडिकल तक हर स्टेप पे अगर आपको कोई तैयार कर सकता है भारत में तो केवल Major Kalshi Classes, क्योंकि Major Kalshi ज़बरदस्त रिटर्न क्लासेस देता है देश के one of the best team के साथ, डाउट काउंटर फैसिलिटीज़ के साथ, बेस्ट मटेरियल के साथ, और साथ ही साथ बेहतरीन फिजिकल ग्राउंड एमकेसी का, तो one of the best ground है आप कह सकते हैं फिजिकल के लिए, बेहतरीन ट्रेनिंग ट्रेनर्स के द्वारा वहाँ चलती है। आइए, बिल्कुल आपको लगेगा कि घर में है और एक बढ़िया ट्रेनिंग चल रही है, और साथ ही साथ बेहतरीन मेडिकल फैसिलिटी, क्योंकि मेडिकल भी एक बहुत बड़ा पैरामीटर है और डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन एसएससी तो और बड़ा पैरामीटर, इसीलिए Major Kalshi health care centre देश का इकलौता मेडिकल सेंटर जो आपको मेडिकल के भी हर तरह की समस्या से खत्म करेगा। मतलब मेरा मिशन ये है कि आप एमकेसी आएंगे तो आप बिल्कुल पैरामिलिट्री और सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के ट्रेनिंग सेंटर में जाएंगे ही जाएंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है कहीं से कहीं तक। तो अगर आपका भी इस बार सपना है हंड्रेड परसेंट अपना जो है एसएससी में नाम लाने का और अपनी सफलता को श्योर शॉट करने का, तो आ जाओ यार, थोड़ा मेहनत करना शुरू करो बच्चा, क्योंकि इसका जुगाड़ कुछ नहीं है। ये अच्छा है तभी आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। उसके लिए कॉल करिए nine six nine six double three double zero double three पर और फटाफट अपनी बैच की डिटेल ले सकते हैं। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।